तो आइए आज के सेशन स्टार्ट करते हैं और आज के जो सेशन में है यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे पहले देखते हैं, ठीक है। आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शन रहेंगे। अब आपको इसमें बताना होगा कि इसका आंसर क्या होगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं one once he has signed the agreement, ठीक है, he won't be able to what, चार ऑप्शन है, backup, back, back it, back in या फिर बैक आउट। क्या होगा, है ना। तो देखिए क्या होता है कई बार कि जब तक कि आपको फ्रेजल वर्ब की बहुत ज़्यादा होते नहीं, फ्रेजल वर्ब कुछ लिमिटेड है आपको, ठीक है, आपको और सौ डेढ़ सौ ऐसे जो फ्रेजल वर्ब हैं जो कि कॉमन होते हैं, जो अक्सर आते हैं एग्ज़ाम में, तो उनको ज़रूर आप रटना पड़ेगा ही आपको, ठीक है, क्योंकि इसके अलावा कोई आपके पास ऑप्शन नहीं होता है, है ना। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका यहाँ पे बैक आउट, ठीक है। आंसर क्या होगा आपका, बैक आउट। तो बैक आउट का मतलब होता है क्या भाई, जानना भी ज़रूरी है, ठीक है। इसका मतलब होता है अपनी बातों से पीछे हटना या मुकरना, ठीक है, अपनी बातों से, ठीक है, बातों से क्या करना, मुकरना, मुकरना या जिसको कहते हैं पीछे हटना, पीछे हटना, ठीक है। तो कुल मिलाकर है कि अगर आपने यहाँ पे जो है कि अग्रीमेंट पे एक बार साइन कर दिया, ठीक है, तब आप क्या नहीं कर पाएंगे, आप अपनी बातों से पीछे नहीं हट पाएंगे, नहीं मुकर पाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर बैकअप का भी मतलब जान लीजिए, ये तो हो गया आपका आंसर। अब इसका मतलब बैकअप का मतलब जान लीजिए, बैकअप का मतलब क्या होता है। बैकअप का मतलब होता है कि टू सपोर्ट, टू सपोर्ट का मतलब होता है कि टू सपोर्ट मीन्स की सहायता देना, है ना। और यहाँ पे बैक it और बैक आउट, यहाँ पे बैक it और यहाँ पे बैक इन, यहाँ पे कोई इसका फ्रेजल वर्ब नहीं बनना है, जो कि एग्जाम में जो ज़्यादातर आते हैं बैकअप हो गए, टू सपोर्ट करना, बैक आउट अपनी बातों से पीछे हट जाना, मुकर जाना, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ होगा, इसका जो आंसर होगा बैक आउट होगा, क्लियर। तो ये हो गया। अब आगे बढ़ते हैं सवाल पे। तो इसमें जो दो फ्रेजल वर्ब जो रटने वाले होंगे, बैक आउट हो गया और बैक अप हो गया, क्लियर। चलिए नेक्स्ट है कि she dash a brief appearance at the end of the party, है ना। क्या होगा भाई, तो पहले तो आपको यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा पुट इन। पुट इन का मतलब होता क्या है कि टाइम स्पेंड करना, ठीक है, टाइम स्पेंड करना कोई स्थान पर, ठीक है। तो आंसर जो होगा इसका पुट इन होगा और इसका मतलब होता है आप जैसे क्या है कि किसी स्थान पर समय बिताते हैं, है ना, समय बिताना, क्लियर।
तो आपका यहाँ जो सेंटेंस में है कि she dash a brief appearance at the end of the party, ठीक है, पार्टी एंड हो गया। अब बहुत लोग होते हैं भाई चलो ठीक है पार्टी वार्टी हो गया, आप कहीं एक अलग जगह पे, एक शांत जगह पे जाकर कुछ समय बिताते हैं ना, या बात बात करते जो भी है, तो यहाँ पे पुट इन होगा, ठीक है। चूँकि यहाँ पे पुट की अगर बात किया गया तो देखिए पुट से बहुत ऐसे फ्रेजल वर्ब है जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पुट से बहुत बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे फ्रेजल वर्ब पूछे जाते हैं। जैसे कि अगर यहाँ पे पुट ऑन देख लेते हैं ना, सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन में पुट ऑन दिया हुआ है, तो पुट ऑन का मतलब क्या होता है, यहाँ पे यहाँ पे होगा कपड़ा पहनना, ठीक है, क्लॉज के सेंस में। फिर आपका यहाँ पे देख सकते हैं पुट अक्रॉस भी है, ठीक है, पुट अक्रॉस, पुट अक्रॉस। तो पुट अक्रॉस का मतलब जो होगा कोई बात किसी को क्या करना, समझाना। पुट अक्रॉस, कोई बात किसी को, कोई बात किसी को समझाना, ठीक है, पुट अक्रॉस, ठीक है। तो यहाँ पे पुट अक्रॉस भी हो गया, पुट ऑन भी हो गया, पुट इन का तो इसका आंसर ही है। और पुट अप की बात यहाँ पे करते हैं कि पुट अप का क्या होगा, तो आप क्या कहते हैं, पुट अप मतलब अपने जो विचार है, कोई चीज़ है, कोई मैटर है, उसको विचार करने के लिए प्रस्तुत करना है, ठीक है। कोई आपका अगर कोई विचार है तो क्या करते हैं, विचार किसी को दूसरे के पास भेजते हैं उसको विचार करने के लिए, उस पर, ठीक है, विचार करने के लिए क्या करते हैं, प्रस्तुत करते हैं कि ठीक है भाई ये मेरा प्रपोजल है, देख लीजिए, ठीक है। आपके मन में कोई ऐसा विचार आया तो आप क्या करते हैं, किसी को जो आपके पास प्रपोजल है दूसरे को देते हैं, भाई अब आपका उस पर कोई विचार हो, आप क्या करते हैं, प्रकट करते हैं, प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। तो put on, put across, put in हो गया, ठीक है। तो put in, put put up के बारे में यहाँ तो बात हो ही चुका है, पुट अक्रॉस भी हो गया, पुट, अच्छा पुट आउट सिंपल है, पुट आउट का मतलब होता है यहाँ पे आग बुझाना, है ना, आग बुझाना होता है जिसका कहते हैं पुट आउट, ठीक है। एक और इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पुट ऑफ भी होता है, ठीक है। पुट ऑफ, पुट ऑफ का मतलब क्या होता है, ध्यान रखिएगा, नोट कर लीजिए यहाँ पे, पुट ऑफ, पुट ऑफ का मतलब होता है स्थगित करना, मीन्स कि पोस्टपोन करना, स्थगित, ठीक है। एक और होता है, नोट कर लीजिएगा, पुट अवे, ठीक है। पुट अवे का मतलब क्या आता है कि कोई ऐसी जो अप्रिय घटना या कोई अप्रिय बात को क्या करना, भुला देना। पुट अवे मतलब भुला देना, ठीक है। तो ज़रूर नोट कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पुट से रिलेटेड बहुत आते हैं, ठीक। और एक और होता है, आप नोट कर लीजिए, पुट असाइड। पुट असाइड का मतलब होता है टू सेव, या फिर एक और इसका मीनिंग होता है इग्नोर करना, ठीक है, टू इग्नोर, तो पुट से काफ़ी सारे हो गए, ठीक है। यहाँ पे लगभग आठ जो थे इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब थे पुट से रिलेटेड, जरूर ने नोट कर लीजिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the tribe lived dash different customs. तो लिव के साथ जो इसका आंसर होगा वो होगा बाई, ठीक है। लिव बाय मतलब किसी चीज़ के सहारे जिंदा रहना, किसी चीज़ के, किसी चीज़ के सहारे जिंदा रहना, है ना, जिंदा रहना। तो जो यहाँ पे ट्राइब की बात हो रही है, डिफरेंट कस्टम मीन्स की जो उनका जो डिफरेंट कस्टम है, रीति रिवाज है, उसके सहारे वो जिंदा रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बात होगा कि लिव ऑन का क्या होगा भाई, लिव ऑन से क्या कनेक्शन बनेगा इसका फ्रेजल वर्ब। तो लिव ऑन का मतलब होता है किसी खाने पर, किसी खास जो पर्टिकुलर खाना होता है उस पर जिंदा रहना, है ना। कोई खाना होता है पर्टिकुलर, उस पर क्या होना, जिंदा रहना, खाने पर जिंदा रहना कोई पर्टिकुलर, ठीक है। अब यहाँ पे लिव थ्रू की भी बात कर लेते हैं। लिव थ्रू का मतलब होता है टू सर्वाइव अ डिफिकल्टी, ठीक है, मुश्किल से गुजर बसर करना मीन्स कि मुश्किल से जीना, ठीक है, जीवन यापन करना, टू सर्वाइव अ डिफिकल्टी, ठीक है, डिफिकल्टी। तो ध्यान रखिएगा, लीव ऑन किसी खास खाने पर, कोई खाना हो उस पर जिंदा रहना, ठीक है। अगर बात हम यहाँ पर कहते हैं लीव बाई, तो किसी चीज़ के सहारे जिंदा रहना, जैसे कस्टम, कोई कस्टम है, रीति रिवाज है। लिव थ्रू मतलब क्या है, टू सर्वाइव अ डिफिकल्टी, कठिनाइयों से जी, जीवन यापन करना, कठिनाइयों से, ठीक है। एक और बचे लीव ऑफ, तो इसमें भी जो होगा यहाँ पे, यहाँ पे भी जो था यहाँ पे लिव ऑन, ठीक है, तो किसी खाने पर जिंदा रहना, और लिव ऑफ मतलब किसी खास भोजन पर रहना, किसी खास भोजन पर रहना, खास भोजन पर रहना, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देख, देखिए अगर लिव ऑन, लिव ऑन का मतलब किसी खाने पर जिंदा रहना, भाई आपका ये कंटिन्यू चीज़ है, ये सब दिन आप उसी खाने पे जिंदा, जैसे अगर टाइगर की बात करें वो क्या होता है, वो मांसाहारी है, वो उसी चीज़ को खाकर ही जिंदा रहेगा, उस अन्यथा नहीं। लेकिन खास यहाँ पे बात हो रही है लिव ऑफ मीन्स कि किसी खास भोजन पर रहना। जैसे कभी कई बार आप किसी दिन आप फास्टिंग कर लेते हो तो उस दिन आप सब दिन जैसे कि आप रोटी चावल खाते हैं, लेकिन उस दिन क्या होता है फल पे रहते, तो खास भोजन पर रहना, ठीक है, लीव ऑफ, ध्यान रखिएगा।
चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की he is dash gambling and drinking. तो गिव अवे, गिवन अवे होगा कि गिव अप होगा कि गिवन इन होगा कि गिव ओवर होगा। तो खैर ठीक है, बात तो यहाँ पैसिव केसेस में तो गिवन लिखा हुआ लेकिन give up, give away, give in, give over सभी का मतलब जानना होगा। लेकिन यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा गिवन अप, मीन्स कि गिव अप मतलब होता है क्या, त्याग देना, है ना। इसका मतलब होता है क्या है भाई, त्याग देना, है ना। तो बात हो रहा त्याग देना, तो क्या त्याग देगा भाई, तो यहाँ पे गैम्बलिंग जो जुआ है और यहाँ पे शराब पीना है उसको क्या करना होगा, यहाँ पे उसने त्याग दिया। He is given up gambling and drinking, ठीक है। चलिए उसके द्वारा जो है ये सब चीज़ वो त्याग दिया गया। लेकिन बाकी और भी चीज़ें हैं, जैसे गिव इन का मतलब क्या होता है भाई और गिव अवे का मतलब क्या होता है। तो गिव अवे का मतलब नोट कर लीजिए, वितरित करना, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट करना, वितरित करना, ये हो गया। अब आइए यहाँ पे गिव इन का मतलब भी जानेंगे। गिव इन का मतलब होता है कि आत्मसमर्पण करना, ठीक है, आत्मसमर्पण, समर्पण, ठीक है, आत्मसमर्पण कर देना। फिर है गिव ओवर। गिव ओवर का मतलब क्या होगा, to hand over. To hand over मतलब कि प्रदान करना, ठीक है। गिव ओवर का मतलब प्रदान करना या टू हैंड ओवर जिसको कहते हैं हैंड ओवर, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे एक आंसर था गिव, गिव अप मीन्स कि त्याग देना। बाकी जो गिव अवे का मतलब हुआ वितरित करना, गिव इन का मतलब आत्मसमर्पण कर देना और गिव ओवर का मतलब होता है प्रदान करना, ठीक है। चलिए आते आगे बढ़ते हैं। It is due to this lethargy that the plan fail. क्या होगा यहाँ पे आंसर, फेल थ्रू, ठीक है, फेल थ्रू होगा। मीन्स कि it is due to this lethargy the plan क्या हो गया, प्लान आपका असफल हो गया। थ्रू मतलब लीव, फेल थ्रू का मतलब क्या होगा आपका यहाँ पे, असफल होना या हो जाना, ठीक है, असफल हो जाना, फेल थ्रू। अगर हम बात करते हैं फेल ऑफ, फेल ऑफ का मतलब क्या होता है भाई, यहाँ पे इसको भी नोट कर लीजिए, कमी आना, ठीक है, कमी आना। अब आते हैं फेल आउट। फेल आउट का मतलब क्या होगा, फेल आउट का मतलब नोट कर लीजिए, घटित होना, घटित होना। अब एक और यहाँ पे है कि away, fell away, fell away का मतलब क्या होगा भाई, तो किसी से दूरी बना लेना, है ना, किसी से, इसका मतलब नोट यहाँ पे कर लीजिए, दूरी बना लेना, ठीक है। तो किसी से दूरी बनाए, आंसर तो आपका थ्रू होगा, लेकिन यहाँ पे और भी है फ्रेजल वर्ब, जैसे फेल ऑफ कमी आना, फेल आउट घटित होना, फेल अवे किसी से दूरी बना लेना, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि leaves fall dash in autumn, ठीक है। ऑटम में जो होते हैं लीव्स क्या होते हैं, तो पेड़ से अलग हो जाते हैं, तो इसमें कौन सा होगा, ठीक है। फॉल डाउन होगा या फिर आपका फॉल ऑन या अपॉन होगा या फॉल ऑफ होगा या फिर फॉल बैक ऑन, ठीक है, फॉल बैक ऑन या अपॉन, ठीक, इसमें से कौन सा होगा, तो ध्यान दीजिए। यहाँ पे सबसे पहले बात करें कि लीव का हो रहा है उसका कि पेड़ से अलग होना, सेपरेशन की बात हो रही है, ठीक है, सेपरेशन की बात हो रही है। तो यहाँ पे जो होगा आपका आंसर वो होगा आपका फॉल ऑफ, ठीक है, फॉल ऑफ यहाँ पे इसका जो होगा आंसर होगा। फॉल ऑफ का मतलब होता है क्या भाई, नोट कर लीजिएगा पहले, किसी चीज़ से अलग होकर गिरना, है ना, किसी चीज़ से अलग होकर गिरना, अलग हो कर गिरना, ठीक है। और अगर हम ये तो आंसर हो गया, लेकिन फॉल डाउन का मतलब होता है लड़खड़ा कर गिरना, ठीक है। अब लड़खड़ा कर गिरना का मतलब आप समझ में आ रहा होगा आपको कि क्या इसका मतलब हो रहा है, लड़ लखड़ा नहीं, लड़खड़ा कर, ठीक है, लड़खड़ा कर गिरना। तो क्या होता है कई बार जिससे लड़खड़ा के गिरते, कोई चीज़ अगर सीढ़ी है तो सीढ़ी पे पकड़े हुए तो उस पर लड़खड़ा के गिरते, मीन्स उससे आप अलग नहीं बल्कि उससे सटे हुए। लेकिन अगर बात करें पेड़ का, अगर पत्तों का पेड़ से अलग होना मीन्स कि वो उससे सेपरेट हो गया, अलग हो गया बिल्कुल, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे फॉल अपार्ट, फॉल अपार्ट का मतलब होता है, नोट कर लीजिएगा, इसका भी मतलब नोट कर लीजिएगा, बिखर जाना, ठीक है, बिखर जाना। फॉल अपार्ट का मतलब होता है बिखर जाना, टू ब्रेक इनटू पीसेस, ठीक है। अब एक और यहाँ पे fall back on, fall back on का मतलब क्या होगा, फॉल बैक का, फॉल बैक ऑन का मतलब है to use as a last resort, means कि कठिनाई के समय किसी चीज़ का प्रयोग करना, ठीक है। फॉल बैक का मतलब यहाँ पे नोट कर लीजिए, कहाँ पे मैं लिख दूँ, नोट कर लीजिए, कठिनाई के समय, ठीक है, कठिनाई के समय किसी चीज़ का प्रयोग करना, कठिनाई के समय यूज़ करना, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, my father has been divide advise to dash his smoking. अगर फादर है तो क्या एडवाइस करेंगे, कट डाउन करेंगे, कट इन टू करेंगे, कट ऑफ करेंगे, कट इन करेंगे, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे आंसर जो होगा आपका वो होगा कट डाउन, ठीक ना। My father has been advise to cut down, advice की बात हो रही है तो एडवाइस क्या करेंगे कि कट डाउन करें। कट डाउन का मतलब होता है कटौती करना, कटौती करना, ठीक है। आप स्मोकिंग करते हैं लेकिन उसमें कटौती करिए, बहुत ज़्यादा नहीं करना, ठीक है। ऐसे करना ही नहीं चाहिए, सेहत के लिए बिल्कुल ही नहीं सही है। कट ऑफ की अगर हम बात करें तो कट ऑफ का मतलब जाने चाहिए। कट ऑफ का मतलब होता है संबंध टूट जाना, संबंध टूट जाना, ठीक है। अगर उसका जो बेटा है अगर स्मोकिंग करता है, ऐसा नहीं कि संबंध टूट जाता है, बल्कि फादर उसको एडवाइस ही करेंगे, ठीक है, संबंध तो नहीं तोड़ लेंगे। अगर कट इन की बात करते हैं, हस्तक्षेप करना, हस्तक्षेप करना, हस्तक्षेप करना का मतलब होता है आप कि अगर आप किसी को हस्तक्षेप करते हैं तो क्या करते हैं, उसके कामों में बाधा देते हैं या उसके मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई काम करते हैं, ठीक है। एक तरह से ये हो गया हस्तक्षेप करना, ठीक, एक निगेटिव सेंस में। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें my father has been advise to cut down his smoking, मतलब एक पॉजिटिव सेंस में आपको किसी चीज़ की रोकने की बात की गई, हस्तक्षेप नहीं करने की बात की गई कि आप जो कर रहे हो उसको बिल्कुल वो काम करने से रोक दिया जा रहा है आपको, ठीक है, ऐसा नहीं है। और cut into, cut into का मतलब होता है किसी चीज़ को पीस में ब्रेक करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे my younger brother dash my father. अब यंगर जो ब्रदर है, छोटा भाई, वो क्या कर रहा है, मेरे फादर ग्रैंड फादर को लुक आफ्टर कर रहा है। लुक आफ्टर का मतलब होता है देखभाल करना, ठीक है, देखभाल करना, देखभाल क्या करना, करना, ठीक है। तो ये तो ये हो गया इसका। बाकी सबका लुक इन, लुक अप और लुक अप टू का मतलब भी जानना आपको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फ्रेजल वर्ब है, आएंगे एग्जाम में। तो लुक इन का मतलब देखिए, लुक इन का मतलब होता है किसी को फ़ोन करना, ठीक है, सॉरी लुक इन का मतलब होता है, तो देखिए लुक इन तो नहीं आता, लेकिन हाँ लुक से इसका जो फ्रेजल वर्ब बनता है वो लुक इन टू जरूर होता है, ठीक है, जिसका मतलब होता है जांच करना, जांच करना या इन्वेस्टिगेट करना, इन्वेस्टिगेट करना, ठीक है। तो ये होता है लुक इन, नहीं आपका लुक इन टू करके आएगा। लुक अप का मतलब क्या होगा भाई, लुक अप का मतलब टू इम्प्रूव, टू इम्प्रूव का मतलब क्या होता है भाई, प्रगति करना, ठीक है, प्रगति करना, टू इम्प्रूव मतलब प्रगति करना, ठीक है। अब लुक अप टू का मतलब क्या होता है, ठीक है, लुक अप टू का मतलब होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे भी नोट कर लें, टू रिस्पेक्ट, टू रिस्पेक्ट मतलब आदर करना, ठीक है। तो आंसर तो आपका लुक आफ्टर था, लेकिन इसका जो और भी फ्रेजल वर्ब जैसे लुक इन टू मीन्स कि इन्वेस्टिगेट करना, टू इम्प्रूव करना, look up means to improve करना, लुक अप टू मीन्स की रिस्पेक्ट करना, आदर करना, ठीक है। चलिए आगे आते हैं सवाल पे। Due to heavy rains the match was the match was called what. तो देखिए कॉल के साथ जो होता है प्रीपोजिशन लगकर कौन से फ्रेजल वर्ब बनते हैं और इसमें कौन सा फिट होगा, तो यहाँ पे जो होगा कॉल ऑफ, ठीक है। कॉल ऑफ का मतलब होता है स्थगित, स्थगित, स्थगित होना या फिर पोस्टपोन होना, ठीक है, पोस्टपोन होना, ठीक है। तो आंसर ये होगा। हेवी रेन के कारण क्या होगा, मैच क्या हो गया, पोस्टपोन हो गया, स्थगित हो गया। लेकिन कॉल के साथ ऑन भी तो होता है ना फ्रेजल वर्ब, इसका मतलब क्या होता है, कॉल ऑन का मतलब होता है जाकर मुलाकात करना, ठीक है, जाकर मुलाकात करना, टू पे अ विजिट, ठीक है, टू पे अ विजिट, ठीक, ये हो गया टू पे अ विजिट। अगर बात करते हैं लुक अप, लुक अप का मतलब क्या होता है, सॉरी कॉल अप, है ना। कॉल अप का मतलब होता है, यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, याद करना, ठीक है, याद करना मीन्स कि टू रिकॉल, टू रिकॉल। अगर बात करते हैं कॉल फॉर के, कॉल के साथ जो फॉर होता है उसका क्या होता है, इसका मतलब होता है मांग करना, डिमांड, किसी चीज़ का आप सवाल का आप क्या करते हैं, डिमांड करते हैं, डिमांड, ठीक है। चलिए अब लास्ट सवाल पे यहाँ पे आते हैं कि the doctor has been dash to attend an urgent case. तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा आपका कॉल इन, ठीक है। कॉल इन का मतलब क्या होता है भाई, कॉल इन का मतलब होता है आपको, आप कॉल इन का ऐसे यहाँ पे दो तीन अर्थ में भी होते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो कॉल इन का मतलब होता है क्या कि आमंत्रित करना है ना। The doctor has been called in to attend an urgent case, उनको आमंत्रित किया गया है बात करने के लिए, ठीक है, बात करने के लिए बुलाना, ठीक है। कॉल इन मतलब बुलाना, कॉल इन का मतलब बुलाना, तो डॉक्टर को कॉल इन किया गया। अच्छा, कॉल ओवर का मतलब क्या होता है, अब यह है कि कॉल ओवर का मतलब होता है, यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, to request someone to come, request करना, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ तो अर्जेंट था तो उसको तो अर्जेंट चीज़ है तो उसको वो आना ही होगा, ठीक है, डॉक्टर को आना ही होगा। लेकिन यहाँ पे रिक्वेस्ट किया जा रहा है भाई, रिक्वेस्ट, तो रिक्वेस्ट कब करते, अगर किसी को हम रिक्वेस्ट करते हैं वो आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, ठीक है। तो किसी को बुलावा भेजना, है ना, to request to to request someone to come, ठीक है, ये हो गया। तो कॉल ओवर का मतलब तो ये हो गया, है ना, कॉल इन हो गया। अब यहाँ पे है, है कॉल फोर्थ। कॉल फोर्थ का मतलब होता है कि कोई प्रतिक्रिया करना, ठीक है, टू प्रोड्यूस अ रिएक्शन, ठीक, ये हो गया। और यहाँ पे अगर बात करते हैं कॉल ओवर, कॉल ओवर का, अच्छा कॉल ओवर का तो बात हो गया, दोनों सेम ही था, ठीक है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे दस क्वेश्चन थे और सभी में आपके यहाँ पे चार चार जो फ्रेजल वर्ब थे, तो लगभग यहाँ पे मैं समझता हूँ कि यहाँ पे कुल मिलाकर लगभग फोर्टी जो हैं इस वीडियो में जो फ्रेजल वर्ब, ठीक है, फ्रेजल वर्ब यहाँ पे कवर हो गए और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। और कई बार एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड एरर हो सकते हैं, इससे रिलेटेड फिलर हो सकते हैं, ठीक है, इससे रिलेटेड आपके।